पूर्व भारतीय नौसैनिकों की सजा कम होना भारत के लिए कितनी बड़ी कामयाबी। भारतीय विदेश मंत्रालय ने गुरुवार को बताया है कि कतर की एक अदालत ने भारतीय नौसैनिकों को दी गई मौत की सजा कम कर दी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इन सैनिकों को दाहरा ग्लोबल नामक एक मामले में मौत की सजा सुनाई गई थी। ये सैनिक फिलहाल कतर की जेल में कैद हैं और ये खबर आने से पहले तक इनके भविष्य को लेकर आशंकाएं बनी हुई थीं। भारतीय विदेश मंत्रालय ने एक संक्षिप्त प्रेस रिलीज जारी करके इस खबर की पुष्टि की है। विदेश मंत्रालय ने बताया है कि वह इस मामले में जारी किए विस्तृत फैसले का इंतजार कर रहा है। कतर से आई इस खबर को भारत सरकार की एक बड़ी कूटनीतिक जीत के रूप में देखा जा रहा है, क्योंकि ये फैसला पीएम मोदी और कतारी अमीर शेख तमीम बिन हमाद अल थानी के साथ मुलाकात के कुछ हफ्तों बाद ही आया है। विदेश मंत्रालय ने क्या बताया? भारतीय विदेश मंत्रालय ने इस मामले पर जारी प्रेस रिलीज में कहा है कि कतर की अदालत ने भारतीय नौसेना के आठ पूर्व अधिकारियों की मौत की सजा कम करने का फैसला किया है। विदेश मंत्रालय के बयान में लिखा गया है, दहरा ग्लोबल केस मामले में आज कतर की अदालत का आदेश आया है, जिसमें सजा को कम कर दिया गया है। हमें पूरे आदेश का इंतजार है। कतर में हमारे राजदूत और अन्य अधिकारी सजा पाए लोगों के परिजनों के साथ आज अदालत में मौजूद थे। इस बयान में ये भी बताया गया है कि हम शुरू से ही उन लोगों के साथ खड़े हैं। हम लगातार कांसुलर और कानूनी मदद पहुंचाना जारी रखेंगे। हम इस मामले को कतारी प्रशासन के समक्ष भी उठाएंगे। इस मामले में जारी सुनवाई गुप्त और संवेदनशील होने की वजह से इस समय इस मुद्दे पर इससे अधिक कुछ भी कहना उचित नहीं होगा। इससे पहले भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने 21 दिसंबर को बताया था कि ये मामला अपीलीय अदालत में है और इस मामले में तीन बार सुनवाई हो चुकी है। इसके साथ ही 21 दिसंबर को उन्होंने बताया था कि भारतीय राजदूत को आठों पूर्व अधिकारियों से मिलने के लिए कॉन्सुलर एक्सेस मिल गई है। इसके लगभग एक हफ्ते बाद ही इन सैनिकों की सजा को कम करने की खबर आई है। विदेश मंत्रालय की नियमित प्रेस ब्रीफिंग में इस मामले पर विस्तृत बयान आने की संभावना है। आखिर क्या है मामला? भारतीय नौसेना के इन आठ पूर्व अधिकारियों की नाटकीय ढंग से गिरफ्तारी और उसके बाद उन्हें मौत की सजा सुनाए जाने का सिलसिला अब से लगभग सत्रह महीने पहले कतर में ही शुरू हुआ था। कतरी खुफिया विभाग ने साल 2022 के अगस्त महीने की 30 तारीख की रात एकाएक कतर में ही काम करने वाले आठ पूर्व नौसैनिकों को उठा लिया। इस नाटकीय घटनाक्रम के बाद इन्हें दोहा के एक जेल में बाकी कैदियों से अलग रखा गया, लेकिन इन्हें गिरफ्तार करने की कोई वजह नहीं बताई गई।
लेकिन स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय मीडिया की रिपोर्टों के मुताबिक गिरफ्तार किए गए भारतीयों पर दोहा में काम कर रहे एक सबमरीन प्रोजेक्ट की संवेदनशील जानकारियां इजरायल से साझा करने का आरोप है। कतर में ऐसे आरोपों के साबित होने पर मौत की सजा का प्रावधान है। ये भारतीय नागरिक कतर की नौसेना के लिए काम करने वाली एक company Dahra global technologies and consulting services के लिए काम करते थे। ये कंपनी कतर की नौसेना के सबमरीन प्रोग्राम से जुड़ी थी। इस प्रोग्राम का मकसद रडार से बचने में सक्षम हाईटेक इतालवी तकनीक पर आधारित सबमरीन हासिल करना था। कतर ने बाद में इस कंपनी को बंद करके इसके लगभग 70 कर्मचारियों को मई 2023 के अंत तक देश छोड़ने का आदेश दिया। इस कंपनी में काम करने वालों में ज्यादातर कर्मचारी भारतीय नौसेना के पूर्व कर्मचारी थे। इसके बाद कतर की एक अदालत ने 26 अक्टूबर 2023 को गिरफ्तार किए गए आठ भारतीय नागरिकों को मौत की सजा सुनाई। भारत सरकार ने इस घटनाक्रम पर प्रतिक्रिया देते हुए इसे स्तब्ध करने वाली खबर बताया। इसके साथ ही भारतीय विदेश मंत्रालय ने कहा कि वह इस मामले में अपील दायर करने की ओर कदम उठाएगा। इसके बाद 20 नवंबर को अपीलीय अदालत में पहली और 23 नवंबर को दूसरी सुनवाई हुई। अब तक भारतीय राजदूत को काउंसलर एक्सेस हासिल नहीं थी। इसका मतलब ये है कि कतर में मौजूद भारतीय राजदूत इन आठ पूर्व नौसैनिकों से मिलने में सक्षम नहीं थे, लेकिन इस घटनाक्रम में बड़ा बदलाव एक दिसंबर को पीएम मोदी और कतर के अमीर की दुबई में हुई मुलाकात के बाद आया। इस मुलाकात के सिर्फ दो दिन बाद तीन दिसंबर को भारतीय राजदूत को काउंसलर एक्सेस मिल गई। इसके बाद सात दिसंबर को एक और सुनवाई हुई और 28 दिसंबर को कतर की अदालत ने मौत की सजा को कम कर दिया। आगे क्या हो सकता है? ये खबर आने के बाद से लगातार सवाल उठ रहे हैं कि इस मामले में अब क्या हो सकता है। एक सवाल ये पूछा जा रहा है कि क्या अब इन पूर्व नौसैनिकों को वापस भारत लाया जा सकेगा। इस सवाल के साथ साल 2014 में भारत और कतर के बीच हुए उस समझौते का जिक्र किया जा रहा है, जिसमें दोनों देशों के बीच सजा काट रहे कैदियों की अदला बदली के लिए सहमति बनी थी। इस संधि पर हस्ताक्षर होने के बाद कतर में कैद भारतीय कैदियों को अपनी सजा का शेष हिस्सा भारत में काटने के लिए यहां लाया जाएगा, ताकि वे अपने परिजनों के निकट रह सकें और उनका सामाजिक पुनर्वास संभव हो सके। इसी तरह भारत में सजा काटने वाले कतर के कैदियों को उनके देश वापस भेजा जाएगा। हालांकि ताज़ा खबर के बाद भारत सरकार की ओर से उठाए जा रहे अगले कदम की कोई जानकारी नहीं दी गई है। भारत की कूटनीतिक जीत। भारत के पूर्व कूटनीतिज्ञ अनिल त्रिगुणायत ने कतर की अपीलीय अदालत की ओर से लिए गए इस फैसले का स्वागत किया है। उन्होंने कहा, कतर और भारत के आपसी रिश्ते काफी मजबूत रहे हैं। ये मामला इन रिश्तों में एक अड़चन जैसा रहा है। निजी तौर पर कहूं तो मुझे लगता है कि अपीलीय अदालत की कानून पर पूरा भरोसा है। मुझे पूरी उम्मीद है कि भारतीयों को जल्द से जल्द भारत आने दिया जाएगा।
भारतीय नौसेना के पूर्व अधिकारी कमोडोर उदय भास्कर ने इस मुद्दे पर बीबीसी के साथ विशेष बातचीत की है। भास्कर ने कहा, कतर की ओर से सजा कम करने का फैसला भारत के कूटनीतिक प्रयासों की वजह से ही हुआ है। इसका स्वागत किया जाना चाहिए। लेकिन जैसा कि विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा है कि इस मामले में विस्तृत फैसले का बारीकी अध्ययन किया जाना जरूरी है, क्योंकि जब तक इस फैसले की ठीक ढंग से जांच न की जा सके तब तक ये नहीं कहा जा सकता कि ये अंतिम निर्णय है। इस फैसले का स्वागत करने के साथ ही कमोडोर उदय भास्कर एक अन्य पहलू की ओर इशारा करते हैं। वह कहते हैं, इस फैसले के साथ ही एक चिंता ये खत्म हो गई है कि कहीं इन्हें फांसी न दे दी जाए। ये चिंता अब थोड़ी दूर हुई है, लेकिन जब तक जजमेंट नहीं आएगा तब तक मैं व्यक्तिगत रूप से स्वीकार नहीं कर सकता हूं कि हमारे अफसरों ने इस तरह की कार्रवाई की है। ऐसे में मुझे लगता है कि इन्हें दोषी मानना या अपराधी समझना जल्दबाजी होगा। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।